हेलो एवरीवन, मैं हूँ चिश्ती और आप देख रहे हैं Chish Beauty, जहाँ हम बात करते हैं फैशन, ब्यूटी और डीआईवाईज़ की। गाइस, बहुत दिन हो गए हैं मैंने makeup की कोई वीडियो नहीं बनाई है और मेरा बहुत ज़्यादा मन कर रहा था makeup look क्रिएट करने का, तो आज मैंने बहुत ही सिंपल makeup किया है। no makeup makeup look है ये। आज आप देख रहे हैं फेस बहुत ही सिंपल लग रहा है, है ना। तो ये makeup look मैंने कैसे क्रिएट किया है आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो हम वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आपको थोड़ी सी भी वीडियोस पसंद आती है ना गाइस, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाइएगा। मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड सभी के साथ में शेयर ज़रूर कर देना। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं makeup करना। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं अपने पूरे फेस को टोनर से टोन करूँगी एंड ये जो टोनर है ये वाव का है, बहुत ही अच्छा है। इसका रिव्यू ऑलरेडी मैं कर चुकी हूँ अपने चैनल पर। अगर शॉर्ट रिव्यू देखना है तो मेरा जो दूसरा चैनल है उस पर भी मैंने रिव्यू किया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस चैनल का नाम है चिश्तिया प्रोडक्ट रिव्यू, उसमें ओनली मैं रिव्यूज़ ही करती हूँ, है ना, तो आप वहाँ देख सकते हैं। तो मैंने फेस को अच्छे से कर लिया है टोन एंड नेक्स्ट हम मॉइस्चराइज़र क्रीम लगाएंगे। तो यहाँ पर ये बायोटिक का मॉर्निंग नेक्टर मॉइस्चराइज़र क्रीम है, ये बहुत ही अच्छा है गाइज, मुझे बहुत पसंद है एंड इसका भी अलग से रिव्यू किया है, इधर भी चैनल पे किया है एंड उस चैनल पे भी किया है। इस पर मैं आपको अपने फेस पर सब कुछ अप्लाई करके दिखाती हूँ, बट उस चैनल पे मैं ओनली आपको प्रोडक्ट का रिव्यू करती हूँ एंड अपने हैंड पर ही उस पर दिखाती हूँ और थोड़ा शॉर्ट वीडियो रहती है वहाँ पर, तो आप लोगों को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है ना, वहाँ जाकर एक बार देख लेना। तो यहाँ पर पूरे फेस पर मैंने अपने फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर लिया है, because आपको पता है makeup से पहले हमें फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज़ करना बहुत ज़रूरी है। अभी मैं लगा रही हूँ वाव का सनस्क्रीन, because day time है और डे टाइम में अगर हम makeup look क्रिएट कर रहे हैं तो सनस्क्रीन को बहुत ही ज़रूरी लगाना आपको, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा लिया है एंड अपने पूरे फेस पर इसे इस आ, मैं लगा दूंगी। हमें पूरा मतलब सनस्क्रीन को अपने फेस के अंदर, skin के अंदर नहीं डालना होता है, बस फेस पर एक लेयर लगानी है। तो आप लोग देख रहे हैं मैंने हल्का सा इसको फैला दिया एंड उसके बाद में मैं डैप डैप करके और बस फेस पर इसे रख रही हूँ। और इसको आपको बस एक मिनट के लिए छोड़ देना है क्योंकि इसको सेट होने में टाइम लगता है। उसके बाद में हम makeup करेंगे, है ना। ऐसा नहीं है ये लगाते ही तुरंत आप इसके ऊपर कुछ और लगा दें, आप एक से दो मिनट छोड़ दीजिए ताकि ये ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा, है ना। तो इसके बाद में एक मिनट होने के बाद में आप देखेंगे तो मैंने फिर प्राइमर लिया है जो कि स्टिक वर्की का प्राइमर है एंड काफ़ी अच्छा प्राइमर है। मतलब स्टार्टिंग से मैं यही यूज़ कर रही हूँ, मुझे दूसरी की ज़रूरत ही महसूस नहीं हुई क्योंकि ये मुझे काफ़ी पसंद है। तो यहाँ पर मैं अपने चिक्स पर, नोज़ पर और सभी जगह इसे लगाकर हल्का स्प्रेड कर लूँगी, है ना। प्राइमर लगाने से आपका जो makeup है वो लॉन्ग लास्टिंग रहता है। आप makeup कोई भी कर रहे हो, चाहे no makeup makeup look हो या कोई हैवी makeup हो, बट वो लॉन्ग टाइम तक स्टे रहे, इसके लिए हमें प्राइमर लगाना ज़रूरी है ना। एंड पोर्स हैं वो भी आपके मिनिमाइज़ हो जाएँ, तो इसलिए हम ज़रूर प्राइमर अप्लाई करना चाहिए। इसके बाद में मैं सोच रही थी कि यार मैं फाउंडेशन लगा लेती हूँ, but no makeup makeup look है तो मैंने सोचा चलिए पॉन्ड्स की बीबी क्रीम लगा लेती हूँ।
वैसे अगर मैं फाउंडेशन लगाती ना तो बहुत ही कम लेकर लगाती, तो वो वैसे भी एक natural look आ जाता। तो यहाँ पर मैंने बीबी क्रीम ली है पॉन्ड्स की। आप लोग बिगनर्स हैं, अगर आप लोग आ, कोई भी आपने कोई बीबी क्रीम कभी परचेज़ नहीं करी है ना गाइस, तो आप पॉन्ड्स की ले लो, आंख बंद करके ले लो पॉन्ड्स की, मैं आपको बता रही हूँ बहुत ही अच्छी है। एंड अगर आप थोड़ा सा भी हाई कवरेज चाहते हैं ना तो आप इसे थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी लेकर लगा लीजिए, और आपको बहुत ही कम कवरेज चाहिए तो आप मतलब तीन चार डॉट करेंगे तो भी ये बहुत ही अच्छे से आपको एक natural look देगा। तो अभी आपने देखा मैंने कितना लगाया है एंड इसे हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे और ब्लेंड करने के लिए मैं अपने फिंगर को ही यूज़ कर रही हूँ और बहुत ही अच्छे से ही ब्लेंड हो गया था। एंड अभी आपको थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा होगा ये, क्योंकि no makeup makeup look है ना ये, इसलिए। लेकिन अभी हम जब पूरा makeup कंप्लीट करेंगे ना तब आप देखना फेस बिल्कुल natural आपको लगेगा। तो यहाँ पर मैंने पूरा अच्छे से इसको स्प्रेड कर लिया है। एंड नेक्स्ट जो हम करने वाले हैं, अगर आपकी skin बहुत ज़्यादा ऑयली है गाइस तो आपको यहाँ पर कॉम्पैक्ट लगाना ज़रूरी है। एंड अगर आपकी ड्राई skin है तो आप कॉम्पैक्ट को स्किप कर दीजिएगा, मत लगाइए। यहाँ पर मेरी ड्राई नॉर्मल टू ड्राई है, बट अभी बहुत स्वेटिंग हो रही थी, आपको पता है गर्मी इतनी ज़्यादा है कि स्वेटिंग होती है, और मेरी जो अंडर आई है ना यहाँ पर तो कुछ ज़्यादा स्वेटिंग होती है, तो इसलिए मैंने अपना टी जोन पे और अंडर आई पे है ना हल्का हल्का इसको डैप कर लिया कि मतलब बस ज़्यादा नहीं लगे, बस थोड़ा सा इसको टच मिल जाए, है ना। और हमारी बीबी क्रीम है वो भी सेट हो जाती है इससे, तो थोड़ा मैट look आ जाएगा ताकि स्वेटिंग ना हो। तो अच्छा look आ रहा था, मैंने इसको इस तरह से लगा लिया। एंड इसके बाद में अब हम अपना जो है contour palette and blush palette ये मैंने लिया है एंड इसको मैं लगा रही हूँ। काफ़ी काफ़ी कम चीज़ें मैंने यूज़ की है, मतलब लगाई सारी चीज़ है, लेकिन मैंने अपने फेस पर उसे कम क्वांटिटी में लगाया, जिससे हमारा makeup है वो बहुत ही एक natural look क्रिएट हुआ है। तो आपने देखा मैंने कॉन्टोर कर लिया है दोनों साइड में बहुत ही लाइट। एंड अभी मैं ब्लश के लिए पिंक जो शेड है इसमें वो लेकर लगा रही हूँ। एक्चुअली ब्लश लगाने से आपका जो look है वो थोड़ा सा natural में आ जाता है, तो मैंने यहाँ पर चिक्स पर लगा लिया एंड अपनी नोज़ पर भी लगा लिया, इससे काफ़ी अच्छा look आ रहा था। तो यहाँ पर आपने देखा इस तरह से। एंड इसी में जो पिंक शेड था ना इसको मैंने अपनी आईलिड पर पूरा लगा लिया, क्योंकि एक पिंकी पिंकी look ऐसा natural look क्रिएट लगता है, है ना। तो मैंने इसको हल्का सा पिंक जो शेड था उसे अपने आईलिड पर पूरा स्प्रेड कर लिया है अच्छे से एंड बस इतना सा किया है एंड काफ़ी अच्छा लग रहा था, बहुत ज़्यादा नहीं था। नोज़ कॉन्टूर मैंने नहीं की थी, तो अभी मैं नोज़ कॉन्टूर कर रही हूँ बहुत ही लाइट में, है ना। और इस तरह से हमारा ये ब्लश वगैरह सारा कंप्लीट हो गया। मैंने जो लाइन जो है यहाँ पर कॉन्टूर नहीं की है, आप करना चाहें तो कर सकते हैं। अभी हम काजल लगा लेंगे। तो यहाँ पर फेसेस कनाडा का ये काजल है और ये पूरा ख़त्म हो चुका है। मेरे काजल बहुत जल्दी ख़त्म होते हैं गाइस, मैं इतना मतलब परचेज़ करती हूँ काजल को, सबसे ज़्यादा लेती हूँ, बट जल्दी जल्दी, क्योंकि इसके अंदर काजल की क्वांटिटी है ना वो काफ़ी कम दे रखी होती है, जल्दी से ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने अपने आइज़ के ऊपर इसे अच्छे से वाटर लाइन में काजल को अप्लाई कर लिया है। आप चाहें तो नॉर्मल काजल लगाइए, आप चाहें तो थिक लगा सकते हैं, आपको जो पसंद हो, आपके फेस पर जो सूट करता हो आप वो काजल लगा लीजिए। तो हमने चीज़ें तो makeup के प्रोडक्ट तो थोड़े मतलब काफ़ी यूज़ कर लिए हैं, लेकिन थोड़ा सा लाइट उनको रखा है उसका टेक्सचर, ताकि बहुत हैवी makeup look क्रिएट ना हो। इसलिए आप देख रहे हैं कि मैं काजल से ही थोड़ी थोड़ी विंग्स बाहर ले रही हूँ, ताकि क्योंकि मैं लाइनर नहीं लगाने वाली हूँ, सिर्फ मैंने काजल से हल्की सी विंग्स बाहर ले ली है। एंड इसके बाद में मैं अपनी आईब्रो को सेट कर दूँगी। आईब्रो के लिए यहाँ पर आप जो देख रहे हैं ये म्यूज़िक फ्लावर का है, इसका भी रिव्यू है। मैंने जो जो आपको प्रोडक्ट मैंने यूज़ किए ना गाइस, सभी के रिव्यू आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। एंड इसे मैं इस तरह से अपनी आईब्रो को थोड़ा सेट कर लूँगी। और आईब्रो को सेट करने के लिए आपको डार्क ब्राउन कलर लेना होता है, ब्लैक से मत करिएगा। अगर ब्लैक से करेंगे तो आपकी जो आईब्रोज़ है वो बहुत ज़्यादा look उसका जो है ना आर्टिफिशियल लगेगा, natural look नहीं आएगा। इसलिए आप थोड़ा सा लाइट और वो करें, ठीक है। तो यहाँ पर अभी इसी ब्रश की हेल्प से मैं अपनी क्रीज़ बिल्डअप कर रही हूँ, बिकॉज़ मुझे लगा था मैं इनका थोड़ा सा क्रीज़ बना देती हूँ। तो मैंने ये जो ब्राउन शेड था ना आईब्रो के लिए, इसी को मैंने लेकर मतलब उसी ब्रश से मैंने अपनी आईज़ के ऊपर थोड़ा थोड़ा स्प्रेड कर दिया, ताकि वो क्रीज़ भी बन जाए और जो लास्ट आउटर एरिया है वो थोड़ा सा ब्राउनिश हो जाए, है ना, जिससे क्रीज़ है वो एकदम शार्प दिखाई देगी। तो यहाँ पर हल्का सा मैंने करने के बाद में थोड़ा सा ब्लेंड कर लिया, बस इतना ही मैंने आइज़ makeup किया है, आइज़ पर और कुछ ज़्यादा नहीं किया है। तो काफ़ी अच्छा लगा था जब मेरा ये कंप्लीट हुआ था तो। एंड नेक्स्ट जो है लिपस्टिक लगा रही हूँ, ये है लॉरियल पेरिस की लिपस्टिक, काफ़ी अच्छी है, इसके बहुत सारे शेड्स हैं गाइज और सभी शेड्स मुझे काफ़ी पसंद है। यहाँ पर आप देख रहे हैं बहुत ही न्यूड शेड मैंने चूज़ किया है, बिकॉज मुझे न्यूड कलर बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। तो यहाँ पर क्योंकि no makeup makeup look है तो हम इसमें या तो पिंक शेड लगा सकते हैं बहुत ही लाइट, या फिर हम न्यूड शेड लगा सकते हैं। तो अभी फाइनल look आप देखेंगे तो कैसा लगा आपको, आई होप आपको पसंद आई होगी ये वीडियो एंड ये look पसंद आया होगा, है ना। पसंद आया तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अभी मुझे लगा कि चलिए आईब्रोज़ को मैंने कर्ल नहीं किया है, सॉरी आई लैशेज़ को कर्ल नहीं किया है, तो इसे भी कर्ल कर लिया जाए। तो उसी ब्रश की हेल्प से मैंने हल्का हल्का बस आई लैशेज़ के ऊपर लगा लिया।